गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग रुचिरा द्वितीय भाग का तेरह तेरह पाठ पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है अमृतम संस्कृतम। अमृतम संस्कृतम, जिसका अर्थ होता है अमृत, अमृतम संस्कृतम का अर्थ होता है Sanskrit भाषा अमृत है। ठीक है, प्रस्तुत पाठ में Sanskrit भाषा के महत्व का वर्णन है। यह भाषा संसार की भाषाओं में प्राचीनतम और अधिकतर भाषाओं की जननी है। इसका साहित्य संस्कृति का ज्ञान प्रदान करता है। अतः संस्कृति, आचरण और श्रेष्ठ ज्ञान प्राप्त करने के लिए Sanskrit अवश्य हमें पढ़नी चाहिए। बच्चों, चलिए तो अमृतं संस्कृतम् का अब हिंदी मीनिंग समझते हैं। चलिए तो अमृतं संस्कृतम् का हिंदी ट्रांसलेट करते हैं। ठीक है, देखिए, विश्वस्य उपलब्धासु भाषासु Sanskrit भाषा प्राचीनतमा भाषा अस्ति, यानी संसार की सभी उपलब्ध भाषाओं में Sanskrit भाषा सबसे अधिक प्राचीन है या पुरानी है। ठीक है, भाषेयम अनेकासां भाषाणां जननी मता, मतलब यह भाषा अनेक भाषाओं की माता मानी गई है। प्राचीनयो ज्ञान विज्ञानयो निधि अस्यां सुरक्षिता, मतलब प्राचीन ज्ञान विज्ञान का खजाना इसमें क्या है, सुरक्षित है। ठीक है, निधि मतलब खजाना होता है। आगे है, संस्कृतस्य महत्व विषये केनापि कथितम, Sanskrit के महत्व के विषय में किसी के द्वारा कहा गया है, भारतस्य प्रति प्रतिष्ठे द्वे संस्कृतम संस्कृतिस्थता, मतलब भारत की दो प्रतिष्ठाएं हैं, Sanskrit और संस्कृति। ठीक है, चलिए आगे देखिए, देखिए लिखा है, इयं भाषा अतीव वैज्ञानिकी, मतलब यह भाषा बहुत ही वैज्ञानिकी है। केचन कथयन्ति यत् संस्कृतमेव संगणक संगणकस्य कृते सर्वोत्तमा भाषा, मतलब कुछ लोग कहते हैं कि Sanskrit की Sanskrit ही कंप्यूटर के लिए सर्वश्रेष्ठ भाषा है। ठीक है, अस्या वाड्मयं वेद पुराण नीतिशास्त्र चिकित्सा शास्त्र चिकित्सा शास्त्र आदि विश्च समृद्धमस्ति, मतलब इसका साहित्य वेदों से, पुराणों से, नीति शास्त्रों से और चिकित्सा शास्त्र आदि को आदि को से संपन्न है।
आगे है कालिदास, कालिदासादीनां विश्व किया विश्वकव्याम काव्य सौंदर्यम अनुपमम। कालिदास आदि विश्व कवियों का काव्य सौंदर्य अतुलनीय है। ठीक है, आगे है कौटिल्य रचितम अर्थशास्त्रम जगति प्रसिद्धम अस्ति। कौटिल्य, देखिए कौटिल्य, कौटिल्य के द्वारा रचित अर्थशास्त्र संसार में प्रसिद्ध है। आगे है गणित शास्त्री शून्य से प्रतिपादन सर्वप्रथम आर्यभट्ट अकरोत्। शून्य से देखिए गणित शास्त्र यानी गणित शास्त्र में शून्य का प्रयोग सबसे पहले आर्यभट्ट ने किया था। ठीक है, आर्यभट्ट ने किया था, किया था। चिकित्सा शास्त्री चरक सुश्रुत योगदानम विश्व प्रसिद्धम। चरक, देखिए चिकित्सा शास्त्र में चरक और सुश्रुत का योगदान विश्व विख्यात है। संस्कृते यानी अन्यापि शास्त्राणि विद्यन्ते तेषु वास्तुशास्त्रम रसायनशास्त्रम खगोल विज्ञानम ज्योतिषशास्त्रम विमानशास्त्रम इत्यादि उल्लेखनीयानि। Sanskrit में जो दूसरे शास्त्र हैं, ठीक है, उनमें वायुशास्त्र, देखिए उनमें वायुशास्त्र, रसायन शास्त्र, अंतरिक्ष विज्ञान, अंतरिक्ष विज्ञान, ज्योतिष शास्त्र और विमान शास्त्र आदि, ठीक है, उल्लेखनीय है। आगे देखिए, संस्कृते विध विद्यमाना सूक्त्या अभ्युदयाय प्रयन्ति। ठीक है, संस <clears throat> लिखा है कि संस्कृते संस्कृते विद्यमाना सूक्तियाँ अभ्युदयाय प्रयन्ति यथा, मतलब Sanskrit में विद्यमान सूक्तियाँ भौतिक उन्नति के लिए प्रेरित करती है, भौतिक उन्नति के लिए प्रेरित करती है। जैसे यथा मतलब जैसे, जैसे सत्यमेव जयते यानी सत्य की ही सदा विजय होती है। वसुधैव कुटुम्बकम, सारी पृथ्वी ही एक छोटा सा परिवार है। विद्या मृतमश्नुते मतलब विद्या द्वारा अमरत्व की प्राप्ति होती है, अमरत्व की प्राप्ति होती है। आगे योग कर्मसु कौशलम इत्यादि, मतलब कर्मों में कौशल निपुण योग्य है, मतलब कर्मों में कौशल जो है, कौशल ही योग्य है इत्यादि। ठीक है, सर्वभूतेषु आत्मवत व्यवहारम कर्तुं Sanskrit भाषया सम्यकम शिक्षति, मतलब सबके प्रति अपने जैसा व्यवहार करने के लिए Sanskrit भाषा अच्छी तरह से शिक्षा देती है, अच्छी शिक्षा देती है। मतलब सभी के प्रति अपने जैसा व्यवहार करने के लिए Sanskrit जो है, Sanskrit भाषा जो है अच्छी शिक्षा देती है। ठीक, आगे देखिए, केचन कथयति, केचन कथयति मतलब कुछ लोग कहते हैं, यत मतलब कि, कुछ लोग कहते हैं कि Sanskrit भाषायां केवलम धार्मिकम साहित्यम वर्तते। कुछ लोग कहते हैं कि Sanskrit भाषा, Sanskrit भाषा में केवल धार्मिक साहित्य है, ठीक है, धार्मिक साहित्य है ये <clears throat> वर्तते, ऐसा धारणा समीचीना, समीचीना नास्ति, मतलब यह सोच जो है उचित नहीं है। समीचीना मतलब उचित, ठीक है, उचित नहीं है। Sanskrit ग्रंथेषु मानव जीवनाय विविधा विषया समाविष्टा। देखिए Sanskrit ग्रंथों में मानव जीवन के लिए विभिन्न विषयों का समावेश है। महापुरुषाणाम, महापुरुषाणाम यानी महापुरुषों की, महापुरुषों की, महापुरुषों की, देखिए मति, महापुरुषों की, हम्म, महा, महापुरुषाणाम मति उत्तम जनानाम धृति सामान्य जनानाम जीवन पद्धति च वर्णिता सन्ति। मतलब महापुरुषों की बुद्धि, सज्जनों का धैर्य और सामान्य मनुष्यों की जीवन प्रणाली वर्णित की गई है। अतः अस्माभिः संस्कृतम अवश्यमेव पठनीयम। अतः इसलिए हमारे द्वारा Sanskrit अवश्य पढ़ने योग्य है, ठीक है, Sanskrit अवश्य पढ़ने योग्य है, अर्थात हमें भी Sanskrit अवश्य पढ़नी चाहिए। तेन मनुष्यस्य समाजस्य च परिष्कारः भवेत्। तेन मनुष्यस्य समाजस्य च परिष्कारः भवेत् मतलब जिससे मानव की और समाज की क्या हो, शुद्धि हो। देखिए Sanskrit में कुछ श्लोक लिखा है, लिखा गया है। उक्तच्च, देखिए उक्तंच मतलब और कहा गया है, क्या कहा गया है और क्या कहा गया है, सुनिए। लिखा है कि <clears throat> अमृतम संस्कृतम मित्रम, मतलब मित्र Sanskrit अमृत है, ठीक है, मृत सॉरी मित्र जो है, मित्र Sanskrit क्या है, अमृत है, ठीक है। सरसम स-, सरलम वच, सरस और सरल वाणी है। भाषासु महनीयम यद, भाषाओं में जो सम्मान के योग्य है। ज्ञान विज्ञान पोषकम, और ज्ञान विज्ञान की पोषक वाली है। एक बार फिर से इसका अर्थ समझ लीजिए। सं-, मित्र Sanskrit अमृत है, सरस और सरल वाणी है, भाषाओं में जो सम्मान के योग्य है और ज्ञान एवं विज्ञान की पोषक है।